असलाम अलेकूम एं मेरी गूड मॉर्निंग सुभव पाकिस्तान के साथ मैं हूँ आपकी मेजबान दर्याबारी पॉर मेरे साथ है मुहम्मध श्वेब वेलकम बैक जी थांक्यू जांक्यू आपके मौसम एंजॉय करने जली गई नहीं नहीं शुकर करो कि मौसम बेटर हो ग अगी अब यह एक आखरी अश्रा जो है यह किस तरह से गुजरेगा बस अलतना सब्रों हिम्मत दे सबको मुझ समेट लेकिन अगर हम लोग ओर आल बात करें श्वेब तो मौसम बड़ा बेहतर हो गया है जनाब जुम्ह का दिन जुम्ह मुबारिक भी कहते हैं और मौसम पार्क के साथ है तो वह थंडी हवास पर आती है जब सब्जे पर बारिश पढ़े तो फिर तो बहुत थंड़ा हो जब बहुत थंड़ा है जनाब के मौसम अच्छा हो रहा है मैंक मौसमियात के मताबक आइंदा 24 गंटे में मौसम कैसा रहेका जिकर इसका भी कर लेते हैं इसलामबाद, बलाई पंजाब, बलाई खेव पर तुनखा, कश्मीर, गिलगित बलतेस्तान, तेज हवाईं भी चलेंगी, गरत चमक के सथ बारिश भी होगी और जमौर्ट के बेश्टर बालाई लाके हैं वहाँ पर मतला जुजवी तोर पर अबर अलूद रहेगा वाउ, तो उसका मतलब मौसम बड़ा प्यारा और बड़ा अच्छा होने वाले इस वीकेंड पर, तो जितने भी लोग चांद रात के हवाले से तो बाद में तैयारी करेंगे, लेकिन एक की तैयारी में जिन्हों ने जाकि टेलर को अपने कपड़े देने हैं, या जिन्हों के टुकेदर सुने वाले शुएब, वो भी बड़ी इंट्रस्टिंग और बड़े ही ना कहते हैं, खुशकवार मौसम में सलीपरेट होगे हैं, मेरा ला काम करें, मैं तो तो तमाम मर्दों को बिलखुसी कहूंगा, कि अपने बेगमात से कहें, भाई जान, पहले पहले तो मैंने का भाई पहले शॉपिंग कर लो, कुछ भी लेना आपने पहले लेगे, यह तो फेस्टिविटी होती ही है, जब भी आप कोई भी भाणने कही फेस्टिविटी आपने फस जने ट्राफिक के अंदर, जो मवेशी मंडी पे आप फसते है ना शुए, जो बड़ी इत पे होता है, वो तो मैं कितनी कभी भी नहीं होता है, क्योंकि मैंने बहुत दफार जाके ट्रांस्मिशन की हैं, मवेशी मंडी उसे, और आप यह कीन करें, कि वहां से वापसी का जो रास्ता होता है, वो बहुत मुश्किल हो जाता है, दो-दो-धाई-डाई-गंटे आपको वापसी के रास्ते में लगती हैं, और आप अपने आफिस में पहुंसने में बहुत लेट हो जादे हैं, बैट एनिवे साहर अफ़तार की तरफ भी बढ़ते लिए उसे पहले, एक चोटा से कॉमेंट जरे असलाब बात की मौस्लिम के हवाले से ये कर दें कि जो आज़ अपर आज अफ़तार के वक्चछ कर 49 मिनट जबके फिक जाफर के मताबिक 65 मिनट पर 69 मिनट पर रोज़ा अफ़तार होगा और कल फिकाय हनफिया के मताबिक सहर का वग्त जो वक्त है वो 3.59 है और फिकाय जाफिया के मताबिक तीन बजकर 51.00 मिनिट पर सहर का वक्त खत्म हो जाएगा और मैंने तो आज कल मैं जरा किसी कामें बहुत अधा मस्रूफ थी और रात कोई... अच्क अच्क अच्छाए हुआनी। veggie कैसा करते हूँ कि सेहरी करेख सूजातीहूं सिफ उचना कुछ पीने के औखाने खाने के लिए और जाओे तम नगादिए। मैंने कर सबसे कर दो रुजा बंकोво deeply को धुआजा, उससे पहले सायरन बच गा। पर आजन कर लिया अपने अपने अलारम को ठीक करें चले यह जो बैल अजिक के क्लॉक इसको ठीक करना पड़ा जरूरी है अगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं पाकिस्तान एक स्पीड की बात करते हैं वजिर अजिन आज निकल शुमाली वजिरस्तान का दोरा किया था कबारिवी अमाइदीन से मुलागात की थी वज़ारत रुदमा का उदा संभालने के बाद का दोरा विजरिया अजिर वजिराज ow का दोरा किया थार्यूर्ण के एक निकूर रज़ए हुदाना सबरrióत कर गारे है और समाध रिक्वसादी तरक्य को यकीनी बनाने के हर मुम्किन कोशिश करेगी अब ऐसे में प्रामिनिस्टर ने ये भी कहा कि कबाईली इजला के अबाम ने बड़ी खुर्बानिय रही हैं और हम उनके मकरूज हैं लहाज़ा इन कुर्बानियों को कभी राएगा नहीं जाने देंगे और ने ये भी कहा कि पूरे पाकिस्तान के तरह जो मकामी अबादी के लिए शहरी सहुलियात हैं इनको यकीनी बनाना हमारी तरजी होगी वजियाजम पाकिस्तान मिया मुहमद शहबाद शरीफ साथ ने कहा कि वो पहले भी शमाली वजरिस्तान आ चुके हैं और इस वक्त जिस वक्त वो गए थे तो देश्टगर्दी औरूज पर थी लेकिन अब हालात खासे मुक्तलिफ हैं आप लोगों ने जिस तरह अपने प्यारों की लाशे अपने कांधों पर उठाई ये गिरांकदर कुर्बानिया है उन्होंने का कियाम पाकिस्तान के वक्त नडर कबायों ने कश्मीर में भी जंग लड़ी उनके कुर्बानिया हर हवाले से तारीक में सुनेरी हरूप से लिखे जाएंगी जो कभालियमाईदीन है उन्होंने वजयर लिए आदे का शूक्रत आदा किया इर इन्होंने ये यकीन दिहानी कराई कि हम पूरा तावन करेंगे अमन के लिए, इस तहकाम के लिए, खुशाली के लिए, जहां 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 जुरुत पड़ेगी, पहले भी साथ खड़े थे, आज भी जम कर खड़े हैं बिल्कुल और ऐसे में शिमाले वजरिस्तान के अपने इस दोरे की दोरान उन्होंने जुदीन यूवरसिटी, दानिश स्कूल सिस्टम और मेडिकल कॉलिज के खयाम का एलान भी किया है इन तमाम तर सहुलियात से अरास्ता मॉबाइल, अस्पतार, पिला ताखीर अलाके के अवाम को तिबी सहुलियात प्राहम करेंगी तो ये है जुनाब वजरियाजम शेहबास शरीफ का दौरा जिसके हवाले से हम आपको अपडेट करें ते कल का उनका ये जो दौरा है इंतहाई आहमेत का हामिल है और डेफसे में जो इलानात उनकी तरफ से किये गए हैं शिमाले वजरिस्तान और वहां के मकामी लोगों के हवाले से वो भी लाइक ये तहसीन है लेकिन यहीं पर ही बात खत्म नहीं होती क्योंकि तरक्की का सफर अभी जारी हो सारी है ऐसे में वजर्याजब महमद शेबास शरीफ ने हिदायात ये भी जारी की कि औरेंज लाइन मैटरो बस के साथ साथ त्रावल पिंडी सदर इसलामबाद सेक्रिटरियरेट के तरफ से मैटरो रूट को भी मुंसिलिक किया जाएगा और पिशावर मोर से इसलामबाद एरपोर्ट तक मैटरो रूट को मुंसिलिक करने के लिए फैज एहमद फैज स्टेशन पर जंक्शन जो है वो पीर तक तयार और नई रूट से कनेक्टिविटी के साथ वो मुंसिलिक कर दे जाएगा रिपोर्ट है हमारे पास आपको दिखाते हैं और एरपोर्ट शामिल है रमजान मुवारिक में मुसाफरों को सफर की मुफ्त सहूलत मुएस्सर है वजरियाजम सहबाज शरीफ ने चेर्मन सीडिय को हदायत की है कि वो औरेंज लाइन के साथ रावल पिंडी सदर और इसलामबाद सेकेटेरियट की तरफ से सफर करने वाली मेट्रों को भी मुंसिलिक करें इस मकसद के लिए फैज अमिद फैज बस टेशन पर एक निया जंक्शन तियार किया जा रहा है जो पीर तक तयार हो जाएगा जो दोनों रूट की मेट्रों को आपस में लिंक करेगा N5 से एरपोर्ट तक सर्विस 24 गंटे जा रही है अभी इस रूट पर 15 बसे चल रही है जल्द इसमें इजाफा किया जाएगा तो अभी इस रूट पर पंदरा बसे चल रही है मज़िद उसमें इजाफे के जमकानात है उसकी तवक्व जाहर की जा रही है तो मेरे खियाल से इसलामबाद के लोगों के लिए शेर इक्तदार के लोगों के लिए एक ऐसलम है जिसे ना से वो इंटर्टेन होंगे बलकि उस तरहां से महजूद होंगे क्योंकि अक्सर हमने देखा है इसलामबाद में जो पॉब्लिक ट्रांसपोर्ट है वो बहुत कम है बहुत इक गिने चुने ऐसे पॉइंट से आपको यादे हैं पर हाईस चलती थी लेकिन जारह मेट्रो की वरा से जरुरत महसूस नहीं की या मेट्रो है और इसकी वरा से आसानी है लेकिन और रूट्स पर भी मेट्रो हो या आसानी बढ़ती चली जा रही है बल्ग खुस्स एयरपोर्ट तक आब इसे कनेक्ट किया जा रहे है अच्छा अब जरा बढ़ते हैं आगे वजिराजम महमद शेबास रईफ से वजिराला सिन सेयद मुराद अली शास आपकी भी मुलागात हो या नहीं शेर एक्तदार में अब शेर गायत के मसाईल हल हो रहे हैं ऐसी बैठक लग रही है टेटेल्ड ब्रीफिंग दी है फिर वहाँ पर प्राइम निस्टर ये गहते हैं कि हकोमत की अवली तरजी है कि महगाई की चक्की में पिसे हुई आवाम को फौरी तौर पर रिलीफ रहम करना है उन्होंने ये भी डिरेक्ट जो है वो मिल सके और ऐसे में जो प्राइस कंट्रोल कमेटियें जो हैं वो भी खासी मुतारिक होती हुई हमें नजर आ रही हैं किस तरह से जो निर्ख मुकरर कर दिये गए हैं लोगों के लिए लोगों की सहूलत के लिए क्या वो डिरेक्टली बराहे रासी तमाम तर रिलीज जो है वो अवाम तक पहुंक भी पा रहा है या नहीं तो ये जो चीजे हैं ये तमाम सुबों ने मिल कर देखने हैं कि पंजाब में तो उस पर काम हो रहा है लेकिन सिंद्ध को भी हिदाया जारी की गई है कि वो भी अवाम को सस्ता आटा फराहम करें और हिनार अबानिक खरने पाकिस्तान में से है तालीम और इंसानी तरखी के फरोग में बरतान विकरदार को साथ साराहा भी ना हम दोनों ममालिक में दो तरफा सफार्थ तालोकात ये खायाम की पेचितरमी साल गिरा खुछ शांदार तरीके से मनाने पर तफाक थी किया है और इस मुलाकात में हिरानबानिक हर ये कहती है कि युकरेन के बहरान के 22 पैदा होने वाली मौशे मुझमिराथ जो है उन पर भी तश्वेश का इजार किया गया है विसे आपकी क्रिस्टीन टर्णर से मुलाकात हुई? मेरी मुलाकात हुई भी है इंतहाई नफीस इंसान है इंतहाई शफीक इंसान है मेरी भी इंसे मुलाकात रही है और बड़े अच्छे तरीके से वो बरतान्मी उमूर को पाकिस्तान में लेकर चल रहे हैं और यूं कहले जए कि खासी कॉंट्रिबीशन तो रही है ही उनकी लेकिन साथ में साथ जब हम करना हो क्रिकेट मैच ही ले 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 तो वो खासी जो है लोगों को इस सलसले में उनके साथ वो इवेंट्स इंजॉई भी करते हैं और फिर अगर उनका ट्यूटर हैंडल को हम लोग देखें तो उस ट्यूटर हैंडल के जरीए वो लोगों को बताते भी हैं कि हाँ इन कर रहे हैं इग्जाक्ली ऐसे जो प्रिटिकल सिच्वेशन है को एक अपडिट उसकी भी आपको देते हैं कल पाकिस्तान तरीक इनसाब का जलसा था इससे मुझा जा रहा था कि सेक्यूरिटी खचातर जिस पर वज़र आजम पाकिस्तान मिया मुहमद शेबास शरीफ साहब ने का कि फुल प्रूफ सिक्यूरिटी फराहम की जाए इग्जाक्ली वज़र आजम पाकिस्तान शेबास सिर्फी तरफ से साबख वज़र आजम इमरान खान साहब के लिए एक अमाद जो हैं वो जाली कर वज़रत दाखला को कहा गया है कि उन्हें वो सिक्यूरिटी फराहम की जाए जो कि एक साबख वज़र आजम डिजर्फ करते हैं क्योंकि बताया जा रहा है कि उनकी जान को खत्रा है जैसे कि उनकी जमाद भी इस खत्शे का इजहार कर चुकी है और अभी जो गल गुज़िशता रोज लाहॉर में जलसा हुआ हुआ है पाकिस्ता तरह के इंसा पाकिस्तान जनाब शेबास उनिफ की जानेब से इस खच्चे को देखा गया मदे नज़े रखते हुए विज़रत दाखला को इहकामात बकादा तोर पर जारी कर दिये गए जनाब कि आप उनकी स्क्यूरिटी जो उसी रखीनी बनाएं कि वो कुछ चैनल्स पर पाबंदी लगा रहा है वो चैनल्स की जो है वो ब्राडकास्टिंग के इशूज आ रहे हैं जहां पर पाकिस्ता तरह के इंसाफ के जलसा दिखाया जा रहा है जिस पर मर्यम औरंगजेब साभी ने ट्वीट किया और बकादा ये एक स्प्लें किया कि एक तो ऐसी बात है नहीं ये जूट है ये प्रॉपगेंडर ट्वीटर ने किया कि ये पाकिस्तान मुस्लिमी गनून और जमूरी और आजादी इजहार पर पुखता यकीन रखने वाली जमारतों की हकूमत है पी टे आई के फिस्ताई और अदम बरदाश्त वाली हकूमत नहीं जिसमें चैनल, प्रोग्रेम, कॉलम बंद हो, सहाफियों को गोलियां मारी जाएं, पसलियां तोड़ी जाएं, गिरिफतारियां हो, साथ ही वो पी टी सेयल का एक स्क्रीन शॉट भी शेर किया गया है जिसमें बताया जा रहा है कि इस वक तमाम जो चैनल्स है वो अप एए चैनल्स हैं, ये एक जमूरी मामला है, ये ऐक एसा मामले जिसमें किसी भी इस्वाद्वाट को यहां खासिल है, कहीं पर इतजाज कर सकती है, कहीं पर वो इस तरह जलसा कर सकती है, तो ऐसा कोई मामला नहीं के हकूमत कहे के रोका जाए, कुछ लोग ये भी कह थे जी रास्ते बंद की जने सेक्यूरिटी मौमलात बहतर बनाए गए हैं बलके बहुत जबरस बनाए गए हैं चुके जारा हमकी जान को खत्रे वाली मौमलात जो हैं वो रिपोर्ट हुए थे बलकुल आगे बढ़ते हैं एक और अहाम पॉइंट आपके साथ शेर करेंगे बलके एक ऐसी याद को ताजा करने के कोशिश करेंगे कि जनका होना हमारे लिए तो डेफिनेटली बहुत शर्फ के बात ही क्योंकि आपका जो गुफ्तगू का अंदाज रहा है वो हमेशा चेहर है तुम्हें बात करेंगे मरहुम मौहिन अख्तर साहब की चेहरों पर मुस्कुराहते बिखेडने और दिलों पर राज करने वाले मौहिन अख्तर साहब को बद्दाहों से बिच्छडे आज 11 बरस भी गए हैं उनके फन की अकैडमी उन्हें एक ये लखब दिया गया था औ ये मिल कर देखते हैं करोनों दिलों पर राज करने वाले सिदार्थी एवार्ड याफ्ता अदाकारा मौहिन अख्तर ने 24 दिसमबर 1950 को कराची में आंग खोली सिर्फ 13 बरस की उमर में फन की दुनिया में कदम रखा 1996 में पाकिस्तान के योमे दफा पर बकाइदा फनी सफर का आगास किया तो फिर कभी पीछे मुड कर ना देखा मौहिन अख्तर महस अदाकार ही नहीं बलके एक दोड का नाम था जिन्होंने फनूने लतीफा के हर शोबे में अपनी सलाहियतों की धाक बिठाई वर्स्टाईल अदाकार मौहिन अख्तर ने स्टेट से रेडियो तक रेडियो से टेलिवीजन और फिल्ट फिल्म नगरी तक सेंकडो रूप में जल्वागर हुए कई किरदार निभाए जो आज भी दिलो दिमाग पर नक्ष है तंजो मजाख पर मबनी उनके प्रोग्रामों में फिफ्टी फिफ्टी लूस टॉक हाफ प्लेट को बेख़त पसंद किया गया मुहिन अख्टन ने इनतिजार फरमाएं रोजी बंदर रोड से केमाडी आंगन टेरा स्टूडियो पोलेतीन येस सल नो सल और एड ट्रेन जैसे मशूरे जमाना ड्रामों में अपने फ़न का मुझारा किया उन्होंने सिदारती दमगा बराए हुसने कारगर्दगी और सितारें इम्तियास समेट कई अवार्ड अपने नाम किये ये अजीम फनकार 2011 में हरकते कलब बंद हो जाने से हमेशा के लिए खामोश हो गया मगर अपने फनी खिद्मात की बद्दोलत हमेशा मदाखों के दिलों में जिन्दा रहेंगे चलें आगे बढ़ते हैं आज पाकिस्तान समेट दुनिया भर में जमीन का दिन मनाया जा रहा है वर्ल्ड अर्थ डे इस दिन को मनाने का मकसद और इस दिन की तारीख क्या है यह जानने के लिए एक जबरदस्ती रिपोर्ट है हमारे पास लेखते है गुजिश्टा 51 साल से दुनिया भर में 22 अपरिल को अर्थ डे मनाया जाता है तके जमी को दरपेश महौलियाती खत्रात की आगाही पैदा की जा सके रवाबर्स अर्थ लेखतीम इन्वेस्ट इन अर्प्लैनित यानि हमारे से आरे पर खर्श करो है दुनिया भर में 1970 से हर साल अर्थ डे मनाया जा रहा है जमी के कुदरती सिस्टम को दरपेश खत्रात से मतालिक आगाही पैदा करने का आगास सन 1962 में मौडर्ण इन्वार्मेंटल मॉव्मेंट से हुआ था जब अक्वाम आलम अंदा धुन सन्टें काइम कर रही थी इसकी वज़ा से आलमी दर्जा हरारत में इजाफा होना शुरू हो गया और बढ़ती हुई मौसमियाती तब्दीलियों के बाइस जमी के कई अलाके मतास्र होने लगे इस दूरते हाल के पेशे नजर हर साल अर्थ रे मनाया जाने लगा इनसान ने अपनी जरूरी और गयर जरूरी सरगर्मियों से जमी के कदरती निजाम पर गहरे मन्फी असरात मुरत्ब किये तो मुस्तक्मिल में कुदर्ती आफ़ात की शर्रा मजीद बढ़ेगी जी तो ये तो आपने वॉर्ल अड़ टुडे के हवाले सिक रिपोर्ट मौला हैसर की तो वो है जो कि रियास्ति स्था पर इंतिजामाद की जाते हैं ये मौमलाद जो है ये अफ्माद जो उठाए जाते हैं या फिर हम ये देख लें के ग्लोबली इस खिते को इस दमीन को पुर्फर्जा मकाम बनाने के लिए लोग कोशिशे करते हैं ये इन्डुशली श्रेब हम जमीन का जेवर जो है वो किस तरह से किन-किन चीजों को जो है वो महसूस कर सकते हैं या फिर उनको इस तरीके से बेहतर कर सकते हैं मेरी सिफ बेटी के एक बात है अगर वो सब उस पर हमल कर लें तो बड़ा ही काम कमाल हो जाए वो सिफ यह कहते है वो किसी को देख ले रैपर फैंकते हुए कहीं पर भी वो कहती है अब यह जुम्ला चुकर दार स्कूल से उसने सीखा है और हमारी इसको यही तालीमे के भाई रैपर नहीं फैंकना कुछ खाओ अपने पास रखाओ डास पर फैंकना यह चोटी सी कोशिश है लेकिन यह करनी बड़ी ज़रूरी है तो दवेशी सेज के अर्थ विल बी साड अब यहां कि दाट्स ट्रू अर्थ विल बी साड विल बीसाड डेफिनेटली और ऐसे ही जब आपने घर में अपने घर का है जब आप अपने घर और उसके गर्दों वाको साफ सुतरा रखते हैं तो इस जो सड़कें हैं जो महले हैं जो गलिया है यह जो ग्राउंड हैं इ किसी जगह पर रुकते हैं तो पिछे बैग्राउंड अच्छा नहीं आरा फोटो अची नहीं आएगी तो फोटो को बहतर बनाने के लिए आप अपने आपको सवारें लेकिन उस बैग्राउंड को सवारने का काम भी आप ही पर बनता है बिलकुल ऐसा ही है तो बच्चों को फोटो जरूरी है सिखाना है हमने थार हम तो उस तरह नहीं स्चाहिट सीख पाए तभी तो जमीन इतनी इतनी गंदी गंदी को चैले होंगे साइड होग एग्जाटली तो इसको हैपी करने के लिए इन बच्चों को इस खाना है कि नहीं भी रापर नहीं पहएंगना सिखा डॉल्स बड़ी प्यारी आई हैं मार्किट में? लंडन में यहां के मार्किट में? आज चले ठीक है अगर थोड़ी एक्सपेंसिव है? नहीं इतनी एक्सपेंसिव नहीं होगी आपके लिए क्या एक्सपेंसिव है जरियाब जबतन किया था 96 साला मलका इलिजबत 1952 में अपने वाले शाज जॉर्ड शेशम के इंतकाल के बाद तखतनशीन हुई थी और बरतानवी तारीख में सबसे तवीर आर्से तक तखतनशीन रहने वाली ये मलका हैं अब ये बाबी डॉल्स लैंडन के स्टोर्स दो फरॉक्त की जाएंगी मैं लेकर जारूं आपको शॉपिंग कराओं के टेंशन नहीं आपर लेंगे बाबी डॉल्स बहुत अच्छी लगए बड़ी क्यूट लगए ये तो मलीका इलिजबत जो है वो भी जो ड्रेसे करी करती हैं मैं के बहुत ही कमाल बड़े खुपसरूत होते हैं बा हो भी उनके हैड्स भी मतलब ओवरॉल इस एज में आके खुद को इतना सिंक रखना आपस में हर एक चीज के साथ ये कुछ लोगी कर सकते हैं अपर तो मलका है मेरा खेल आगे बढ़ते हैं और खबर हमारे पास है और वह है निजाम शमसी से मुतालिक आज बड़ा आहम दि हैं अब जो एक उड़ा है यह शमाली निस कुर्रे से किया जा सकेगा और यह नॉर्थ पूल चार का नजारा आज शफ़क फूटने से पहले आसमान पर किया सकता है अब शफ़क फूटना क्या है ज़रा यह भी हम अपने पहली करन आपी हैं वो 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 वक्त जिस वक जमीन और आसमान दोनों मिल रहे होते हैं और उजाले का टाइम होता है उसको उफवक और शफवक कहते हैं ये वो वक्त होता है 23 अपरेल से दुनिया का चांद भी इस खतार में शामिल हो जाएगा 24 जून को निजाम शमसी के दीकर तमाम सेयरे मजीद बड़ी सेयराती तर्तीब में जमा हो जाएंगे लेकिन इसका नजारा एमें नहीं है कि मैं और रज़र आप करेंजिए हम देख रहे हैं वो सेयरे ज़ान होता था कि लोग टैलिसकोप सिया दूरबिन पर्चेस किया कर देखे खरीदा कर देखे अब अब मालूम नहीं कि अब भी लोग जो है उसका शूआ करते हैं यह नहीं रखते हैं लेकिन मैंने तो वह खिलोने वाली दूरबिन से देखने के कोशिश की और उससे तो जो नजर आ रहा होता है ना वो भी दुन्बला जाता है, इसके क्लासे जो शेड्स होते हैं, इतने अच्छे हाई डेफिनेशन नहीं होते हैं, बिल्कुल ऐसे, चलेंजे एक छोटी सी ब्रेक की तरह बढ़ रहे हैं, जब ब्रेक से वापस तो फिर बात करेंगे, रमजान में आपका दिल कैसे काबू में आ जाता है, इसलिए भी क्योंकि वीकेंड स्टार्ट हो रहा है, जुम्ह, हफ्ततवाट डेफिनेटली क्योंकि आखरी श्रे का आगास हो चुका है, आप लोगों ने तारी और सहरी बुक्तानी, इसलिए हमने आपको कंट्रोल करना है, ब्रेक ल इर्शाद बारी ताला, एए लोगों अपने रब की अबादत करो, जिसने तुम्हें तखलीक किया, और उनको भी जो तुम से पहले थे, ताके तुम मुत्तकी बन जाओ, जिस जात ने जमीन को तुम्हारे लिए बिच्छोना बनाया, और आसमान को च्छत, और आसमान से प निकाला, तो तुम अल्लह का किसी को शरीक न बनाओ, और तुम जानते हो। जब रमजान का मुबारक महीना आया, तो अल्लह ने इसके रोजे तुम पर फर्स कर दिये, इस माह में जन्नत के दर्वाजे खोल दिये जाते हैं, जहन्नम के दर्वाजे बंद कर दिये जाते हैं, इसमें एक रात ऐसी है, जो हजार महीने से बेहतर है। कुरानी आयात और अहादीस नब्वी सल्दल्लाहु अलेह वालेही वसल्नम का एहतराम हम सब पर फर्स है। ताजिरात पाकिस्तान के सेक्शन 295 बी के तहर कुरान पाक की ताहीन काबल सजा जर्म है, जिस पर उम्र कैद की सजा हो सकती है, इसको गंदगी या रद्दी में ना पैका जाए। इस मुबारक माहِ रमजान में का दूसरा आश्रा बाएसे मगफरत है। आश्रा आश्रा थाज्रा आश्रा आश्रा दूसरा लिए। आई लाह मेरे गुनाहों को बखश दे और मेरी तूबा कुबूल फर्मादूए। जिदर्वो आली मकाम गोगा वेल्कम बाक अफ़र दो ब्रेक और ये हल्थ सेग्मेंट है जिसमें हम मारी कोशिश ये होते हैं कि हम खुद भी अपनी रूटीन को बेहतर करने के लिए सीखें आपको सिखाने के कोशिश करें लेकिन मजाल है कि जरियाब अपने दस्तरखान पर उन चीज़ों को माइनस कर दे जो कि सहती है अच्छी बात है लेकिन खाए फिर भी होंगे नहीं तो कहां से खाऊगे आप घर में अफ्तारिया कर नहीं रही ना ये मसलवी तो है आपको शेके नहीं हो है और ये जावमें बार जागी नहीं खाय के लिखाए अच्छा दुछला जब ब्रेके पर थे तो चितरालस एक दोस्त आजीब को मुझे मेसेज आया जो खुंकर जूम्रण बादि दिल को काबू में कैसे रखना हम तो थे काबू में आते हैं तो हम पूछेंगे कि या लोबिया थे अच्छा है नहीं बिल्खुस दिल की सहत के लिए अच्छा है या नहीं अच्छा तो आज हमारे साथ मौजूद है दॉक्टर शुमाइला गफार साहिब अच्छा प्रूड़ प्रूड़ शुमाइला च्छा और अच्छा प्रूंपर शुमाइल रोकुलर बोलती हूं तो मैं सबसे पहले अपने उपर इंप्लेमेंट करते हूं और फिर भाइन आप अच्छी बाद अब रखाए व्या सहत के लिए कैसा है लोबिया जोग वेरी ओवरॉल हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है और स्पेशली ब्लाड बनाने के लिए हासे इसको बहुत मुफीद समझा जाता है तो लोबिया जरूर खाना चाहिए इसकी चाट बनाके खा लें इसका आप खाने में भी ऐस अ मील भी यूज़ कर सकते हैं तो इसके तो फवाइद भी है ठीक है अब रमजान इंटर्मिटन फास्टिंग और इसका डिरेक्ट इंपक्ट ऑन आर हार्ट हेल्थ ओफ हार्ट क्या है बिलकुल जिसरा कि मैंने लास्ट टाइम का था कि रोजा जो है वो दिल के बहुत फेवर में है और जिसरा कि अब भी जर्याब ने भी कहा कि दिल को जरा काबू में रखाना पड़ता है तो फास्टिंग के दिल पे बहुत अच्छे असरात मुरतब होते हैं और आपका ज देता है HDL जो होता है वो इंप्रूव हो जाता है रोजे की वज़ा से and it is heart healthy इस तरह है LDL लो डेंसिटी लाइपो प्रोटीन इसको कहते हैं लेकिन असान याद रखने का तरीका यह लावजी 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 और यह जो इफक्ट है यह तकरीबरं 10 दे तक बहुत अच्छे तरीके से यह आपके लिपड प्रोफाल को manage कर देता है अगर आप रोजे सही तरीके से अग्यर कोई borderline पे आ रहा हो colesterol levels पे तो क्या 30 दिन की fasting से वो borderline से वापस आ जाएगा ना ऐसा ही है बिल्कुल ऐसा ही ह लेकिन उसमें आपने यह थियात करनी कि आपने रोजे को इस तरह रखते हैं अगर हम लोग पर कोड़े खाते रहेंगे, समोसे खाते रहेंगे, फ्राइड आइटिम्स खाते रहेंगे, तो डेफिनिटली फिर तो कॉलिस्ट्रॉल कम नहीं होगा, फिर तो ज्यादा हो जिस तरह के हम अगर कोई बाड मेटीरियल हमारे घर में जिस तरह कोड़ा करकट आपने अभी जमीन की बात भी तो इसी तरह कोलेस्ट्रॉल आट्री की वाल्स में यह गंद के तौर पे जमा होना शुरू हो जाता है और जब यह एक तरफ लगना शुरू हो जाता है तो यह आट्री का जो कैलिबर है उसको तंग कर देता है जब आट्री तंग हो जाती है तो उस पर से डेफिनेटली ब्लड को गुजरते वे प्रॉब्लम होती है और जब ब्लड को गुजरते वे प्रॉब्लम होती है तो वह आपको भी प्रॉब्लम देता है हाइपटेंशन और बहुत जादा नुकसान आते हैं मैं हमेशे यह बताती हूं लोग शोगर से डरते हैं और कहते हैं कि यार ब्लाड प्रेशर का क्या है यह तो मैनेज हो जाएगा खुराग से मैनेज कर लेंगे नहीं ब्लाड प्रेशर is as much damaging as diabetes यह आपको फालिश दे सकता है स्ट्रोक जिससे कहा जाता है इसके इलावा आपके ब्रेन में ब्रीडिंग हो सकती है आपकी किड्नी जो है वो फेलियर की तरह जा सकती है आपके हार्ट को जो है वो इंट्रलिंग कर रही है बिलकुल अच्छा तो आपको हार्ट फेलियर भी हो सकता है हार्ट अच्छा अच्छा अब यह जो वहां पर यह जंक जमा जब होना शुरू हो जाता है तो यह अगर ब्लॉड प्रेशर आपका ज्यादा है तो यह वहां से थोड़ा सा मटीरियल एंबॉलाइज करके आपके ब्रेन में ले जाएग वहां पर जब जाएगा तो वहां पर ब्लॉड सेप्लाइब बंद हो जाएगी जिसकी वज़ए से आपको जो है फालेज का अटैक हो सकता है और एक दफा आप यह कीन करें फालेज का टैक हो जाए फिर रिकवरी बहुत मुश्किल हो जाती है इसलिए बहुत बेतर है कि हम फैस्टिंग सही तरीके से करें अपना कोलेस्टरॉल को काम करें और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनमें यह फेमिलियल टेंडेंसी होती है वह यह व द्यार वेरी यंग उनकी यह इवन जो है इंटिंग हैबिट्स भी बुरी नहीं होती है लेकिन उनको फेमियल हाइप पता भी नहीं होता इसलिए अगर आपकी फैमिली में ये है और फैमिली में किसी यंग परसिंग की डेट हुई है तो आप प्लीज अपने कॉलिस्ट्रोल लेवल जरूर चेक करवाईए अब भी बताईएगा के जब हम लोग बात करें आप यहार्ड इच्ईूज के हवाले से अब आपने का कि ब्लेट प्रेशर को भी आपने इतना जो है वो गयर संजीदा नहीं लेना है लेकिन रमजान में बिल खुसूस आप नॉर्मल भी हैं आपको बिमार ही नहीं है लेकिन रोसी की हाथ आपका बीपी बहुत जादर डाउन होना शुरू हो जाता है वो किस हब तक के मरीज जो होते है पहले उनकी आपने बात कि अर फिर घ्डाल प्रेशर की जिंके जबान के नीचे नीचे अगर लो ब्लरड प्रेशर इस नौट अज बागं अस बहुत असाण तरीका है आप निंबू पाणी बना के पी लें उस दिन में मैं सोडे का गेरी ती रहा तो व तो मैंने उनको कहा कि आपको dehydration हो रही थी तो अगर आपका low BP हो रहा है इसका मतलब है कि आपने पानी पीना है निम्बू पानी बना के पीलें जल्दी से कोई निम्बू पानी नहीं है तो पानी में थोड़ा सा नमक और शुगर मिला के पीलें इंस्टेंट बूस्ट के ब्लीडिंग हो रही हो अचा अब high blood pressure यह वो लोग होते हैं जो के जिनको आपने कहा के जुबान के नीचे गोली रखी जाती है तो this is very very dangerous अगर वो गोली ना रखी जाए तो आपकी kidneys fail हो सकती है जिसना मैंने कहा के stroke हो सकता है hemorrhagic जो है आपको paralysis हो सकता है यानि आपके brain मे bleeding हो सकती है तो बहुत जरूरी होता है कि आप blood pressure नीचे लेकर आए अचा बहुत सारे लोग ना जो के रोजा रख रहे होते हैं और उनको blood pressure होता है वो इसको तना serious नहीं लेते हैं वो कहते नहीं blood pressure का क्या है इतना नहीं बहुत important है कि आप अपनी दवाई time से लें आपने जो आपकी मेन गोली है वो आप अफ़तार के बाद ले लें क्यूंकि अब आपका जो मेन मील है वो अफ़तार पर आप ले रहे हैं तो आपने जो मेन अपनी blood pressure की गोली है जैसी हम लोग खाना खाते हैं और एक heaviness आती है तो blood pressure उपर की तरफ जाता है तो आपने अपनी main medicine उस व आना चाहूंगी कि बहुत जादा जुरूरी है कि आप अपनी blood pressure की medication भी adjust कर वालें जिस तरह कि हमने diabetes की medication की बात की थी कि उनका adjust होना बहुत जादा जुरूरी है इसी तरह blood pressure का भी जो मरीज है उनको चाहिए कि अपनी medication adjust कर वालें कि why I'm gonna explain that क्योंकि जब आपने रोजा तो वो added egg effect आजाएगा तो इसलिए आपने dose adjustment कर वालें डॉक्र को दिखा लें रूटीन के हिसाब से अपने जाहरा सहर रफतार के जो आप खाना पीना कर रहे हैं उसके हिसाब से बिल्कुर के blood pressure की बात हो रही है तो आपने medicines की बात की market में कुछ मुरकबात भी available होते हैं मै नाम नहीं लेता लेकि उसमें सरका भी होता है उसमें lemon भी होता है उसमें ginger भी होता है और कहा जाता है कि अच्छा ये safe का सरका specifically की ये चीज़ें इस्तेमाल करने से कॉलिस्ट्रॉल cut down होता है आपकी राए क्या है इस बारे में देखें मैं हमेशा आपने patient को भी कहती हूँ क एक combined approach लेके चलना चाहिए I'm an allopathic doctor लेकिन मैं homeopathic पर भी believe करती हूँ और इसी तरह देशी नुस्खे और तिब्बे नबवी पर भी मेरा मुकमल एतिकाद है तो एक शिफा देने वाला Allah ताला है और एक combined approach लेके चलें इनमें कोई mosaica नहीं है देखें ये ginger आपने बात की it is very good for opening your arteries इसी तरह sirka भी जो है ये fat को cut करता है आप किसी जगह पर विनेगर की spray करें तो आप देखेंगे किस तरह से सफाई कर देता है even fungus को भी भगा देता है तो ये आपके internal system को clean कर रहा होता है cleansing चल रही होती है इसको नहार मुही पिया जाए तो fat loss के लिए काम करेगा या फिर दिन के में किसी भी वक्ता पी सकते हैं देखें अगर आप चाहते हैं कि maximum benefit हो तो फिर I would recommend कि आप इसको नहार मुहीं क्योंकि उसका असर जो है वो सबसे जादा होगा कुछ लोग इसमें निम्भू भी डाल जाते हैं वो फिर एक और additional factor आजाता है weight loss के लिए क्योंकि जितनी भी खटाई वाली चीजे ना बेसिकली वह आपके fat को काटती है तो जिसरह के आपने कहा के sirka तो इसी वजह से वह आपके arteries भी खोल रहा है क्योंकि वह आपके fat जो है वह आपकी body में से निकाल रहा है और ज during the pregnancy blood pressure खवातीन का बढ़ जाता है throughout the pregnancy उन्हें लेनी पड़ती है मेरी wife दोनों दफाव यही इशू था तो मैं बड़ा note देखता हूं इसको के क्यों है यह तो आपके से recommend भी करें क्या करना चाहिए और यह क्यों होता है ठीक देखिए pregnancy जो है वह एक ऐसी हालत होती है जिसमे you are taking care of yourself as well as another person who is gonna be in this world तो आपके ओपर एक added responsibility आजाती है अच्छा बहुत सारे hemodynamic यानी blood related changes हमारे body में आते हैं ठीक तो क्या होता है कि hemo dilution भी हो जाती है इसी तना बाज लोगों को blood pressure का मसला शुरू हो जाता है और बाज लोगों को even sugar का problem बिल्कुल ऐसे gestational diabetes हो जाती है जि इसमें परेशान होने की बिल्कुल जरूरत नी है अपनी gynecologist को consult करें अगर आपको sugar हो रही है blood pressure हो रही है वो आपको बताएगी कि किस तरह से आपको manage करना है and they can be very easily managed पहले वो कोशिश करते हैं कि खुराक के साथ हो जाए diet and exercise के साथ हो जाए अगर वो नहीं हो सकता तो फ जो भी टोटके हैं उनको भी इस्तमाल करते हुए you should be very very careful right अचर अब इस रमजान में टॉक्टर साहब एक और बड़ा मसला चल रहा है मैदे पर भारी पन महसूस होना आप कहते हैं कि भोक ने लगरी सहरी पर खायने जाएगा आच्छा जी इतना आपने वो फास्टिंग अ कुछ और खाब कर सकते हैं तो यह भी बड़ा एक सिच्विशन है पूछ रहे हैं कौन यह खुश किसमा जो पाने बहुता पी लेते हैं मैं हमारे रिसर्चर मारे प्यास की भी बात कर रही हूं उनके भी बिचारों का दो दिन से यह मसला चल रहा और ऐसे बहुत से लोग हो होता है बहुत चोटा सोता है बिल्कुल ठीक है आप इसको एक्सपैंड भी कर सकते हैं अब हमारी पूरी जो कौर में वो डाइटिंग पर लगी है सैडली और हम लोग कुछ नहीं खाते हैं बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो के वन मील अडे खा रहे होते हैं है ना तो फिर क्य दूसरे टाइप के वो लोग हैं जो के पानी बहुत ज्यादा पी लेते हैं ठीक तो उन्होंने भी यह करना है कि पानी एकदम से बहुत सारा ना पिये जिसरा कि मैं बार बार कहती हूं थोड़ी जी कुछ उरका हैं थोड़ा सा पानी पियें एक ब्रेक लें तो उसकी कि आपने जब 80% आपको लगे ना कि मैं फुल हो गया हूं और 20% आप और खाना चाहरे हैं वहां पे आपने एक फुल स्टॉप लगा जाते हैं आप 80% आपको पता फुल हो गया नीच वरी आंटी ने एकदम बेल बजाए रोने एक ट्रे दे दी आपको इतने मजे मजे की च करने जब भी को बहुत अची चीज आपके सामने आजाए और आपको पेट भराव है और सब वक्त कम था वरना इम्म्यूनिटी करते हैं लेकिन नेक्स सेशन पर हम इंशाला करेंगे रोजा एन इम्म्यूनिटी तैंक यू वरी मच आप साथ मौजू ते बड़ा मज़ा आत इंसे डिसकॉर्शन करने का बहुत नए नजीजें हमारे साथ शेयर हो जाती हैं अपनी एक्पिरिंस भी इनके साथ और आपके साथ शेयर कर रहे होते हैं बिल्कुल ऐसे एक ब्रेक की तरफ बढ़रे न्यूस ब्रेक है वापस आते हैं साथ रहे हैं सुब पाकिस्तान में नए से रह से खोशामदीद इस घंटे में आज हम शेयर खुदा हाथ अली रजियल्ला ताला नहीं की शहादत के मौदू पर गुफ्तु करेंगे कल भी हमारी कोशिश थी चूंके जखमी 19 रमजान मुबारक को हुए तो हमने कल हजद अली से मुतालग भी गुफ्तु की थी फत्य मक्का पर भी कुछ गुफ्तु कुई और आज इस प्रोग्राम का जो आगास करेंगे इस घंटे का जो आगास करेंगे वहम तिलावत कुरान पाक से करेंगे इसके लिए हमारे सब मौजूद है गारी मुहम्मद अब्दुर्रह्मान साथ अधूद बिल्ल्ही मिन श्शेटानी र्रजीम बिस्मिल्ही र्रह्मानी र्रहीम अल्दीन आमनु वताम इनु कुलूबुम बिदिक्रि ल्लही अला बिदिक्रि ल्लही ताम इनु कुलूबुम अल्दीन आमनु वामिलु स्वालि हाती तूबा लहुम वहुस्नु मावब कजलिक अरसलनाक फी अम्मति कद खलत मिन कबलिया अम्म लितलू आम्म लितलू आम्म लितलू आम्म अम्म लितलू आम्म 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 लितलू आम्म्म लितलू आम्म्म लितलू आम्म्म लितलू आम्म्म लितलू आम्म्म्म लितलू आम्म्म्म लितलू आम्म्म्म लितलू आम्म्म्म लितलू आम्म कुल हुआ रब्बी ला इला हुआ इला हुआ अवाले ही तवक्लत वा इले ही मताब लग्लवान अ प्रुाना सियरत भी लजिबाल अ उ पुत्तृ अ । झुलिमा भी मुता बल्लाह अम्र जमिया अफलम ये असिल लदीन आमनू अलो ये शाओ उन्लाहु लड़ा कजला हद लदीन लड़न ईस्च nap яв उलाह ये उल लड़ा अवे व मैं वेतिक तूलम मैं हिपल लड़ मैं बानू भैलम मैं ह। ये मैं तूली कल सभ आम लड़ा कर Andaि को हैंова मिन दारी हिम आता यैती वाद लाद छिन नालाहा लायो भिफ लुम याद शधाक उनल्हा हुदा लायो फुमा लायो जजाक अल्ला जजाक अल्ला गारी मुहम्मद अब्दर रह्मान सहाब आज इस तरह हमने प्रोग्राम के इस घंटे के आगास में का कि हजद अले करम अलवजो कि यौम शहरत दिन तो कल है कि इस रमजनल मुबारिक लेकिन आज क्योंकि हमारा प्रोग्राम है जुम्मे को फिर प्रोग्राम नहीं होता इसी लिए मुनास्पत हमने सुचा कि आज हम उस पर गुफ्तगू करें आज मजभी स्कॉलर्स भी हमारे साथ मौजूद हैं और मैं तारुफ करा देता हूँ अलामा शकील अख्तर साथ मौजूद हैं और मुफ्ती गुलजार अमद नईमी साथ दोनों को वेलकम करेंगे सर लेकिन इससे पहले कि हम इसका आगास करें थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं एक मनकबत यहां पड़ी जाएगी जब बात हम करते हैं हजरत अली करम अलवजु की तो उनसे मतालिक हम जरूर कहते हैं कि बाबुल इल्म कहा गया उनको और बहुत सी जगा पर जब हम इल्म के हवाले से एक्जामपल दें तो उन्ही का नाम सबसे पहले आता है अगी फचाहरम सेगिदना हाज़त अलीयल मुर्तजा मेदाने जंग के अगर हम बात करें तो तलवार के माहर समझे गए मसाजिद में अबात गुजार समझे गए काजी का लगब इनको दिया गया अजम और होसले में जर्बल मिसल थे, खिताब तो जहानत में बेमिसल थे हज़ूर स्लिल्लाओ के चचाजाद भाई, उनके दामाद, आपकी बेशुमार फजीलते हैं आप सखी, आप वयास, दूसरों का दुख तर्द बांटने वाले, परहेज़गार हैं, मुजाहिद हैं, जामबाज हैं इज़ उनकसारी के पैकर, अपने एधे खिलाफत में बाजारों में जब तश्रीफ ले जाते हैं, तो जो लोग रास्ता भूले हुए होते हैं, उन्हें रास्ता बताते हैं जो बोज उठाने वाले नज़र आता है, उसका बोज उठाते, मदद करते, हमेशा एहल दीन की ताजीन करते, मसाकीन को अपने बिलकुल साथ बिठाते, कोई ताकत वर अपनी ताकत की वरास से उनसे नजाईस फाइदा उठाने की अमीद ना कर सकता था, और कोई कमजोर उ से खुश नसीब सहाबा कराम में आपका नाम शामिल है, जिनने हुदूर सललाहो अलहे वाली वस्तलम ने दुनिया में ही जन्नत की बशारत दी, जन्नत की खुशखबरी सुनाई, ये नवीद उनने सुनाई, आप बैते रिजवान में शरीक हुए और इस जमात में शामिल ह कि इनके हवाले से जब जिकर किया जाए, बात की जाए तो ये प्रोग्राम्स कम पढ़ जाएं और ये गुफ्त को खत्म ना हो, मनकबत के लिए रजा काजमी साहब साथ मौजूद हैं, तो उनकी तरफ हम बढ़ते हैं, रजा साहब. या एली, सब के हाजित रवा, या एली, या एली, जिसका मौला हुमें, उसके मौला अली, जिसका मौला हुमें, उसके मौला अली, खुद नभी ने कहा, या एली, या एली, खुद नभी ने कहा, या एली, या एली, जिसके से पर नजर आपके पड़ गई, आपका हो गया, या एली, या एली, आपका हो गया, या एली, या एली, और जिसके से के नजर आप पर पड़ गई, देखता रह गया, या एली, या एली, देखता रह गया, या एली, या एली, और जब भी मुशे किल पड़े, हर बला तल गई, मैंने इतना कहा, या एली, या एली, मैंने इतना कहा, या एली, या एली, या एली, और वो बुलाए तो पौं, चूं मैं सेदा नजर फे, विर्द करता हुआ, या एली, या एली, विर्द करता हुआ, या एली या एली आपके दर से खाली ना लोटा कोई जिसने मांगा दिया या एली या एली आपके चाहने वाले सदा खुश रहें है हसन की दुआ या एली या एली सब के मुशिकिल कुशा या एली या एली या एली या एली या एली या एली की जानी मैं इसी मनकबत के जमले से आऊंगी मैं पहले भी इस पर बात करना चाह रही थी लेकिन इत्फाक या हुसन इत्फाक है कि उन्हों ने इसी के साथ ही अपनी मनकबत का इखताम भी किया मुफ्ति गुजार नईमी साथ सबसे पहले हम आपसे जाना चाहूंगे कि जब हम यह कहते हैं कि जिसका मौला अली उसका मौला नभी और जिसका मौला नभी उसका मौला अली यह अपना और अली के दर्मियान का जो हुदूर अकरम स्लिल्लाहुलियों ने महबत का जजबा बा وہ گفتگو کے لیے مجھے دعوت دی ہے میں کیا اور مولا علی کیا ہم کیا اور مولا علی کیا ایک ذرہ جو ہے وہ آسمان کی کیسے تاریخ کر سکتا ہے اور ایک اتنی بڑی شخصیت جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا ہے من كنتو مولاو فہازا علی مولاو جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے تو اس ذات کی جو ہے وہ تعریف اور خصائص, سم کے شمائل جو ہے وہ کون بیان کر دیتا ہے حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ القریم کی وہ ذات ہیں جن کو رسول اکرم ﷺ کے ساتھ جو محبت تھی جو عشق تھا اور رسول کو جو حضرت علی سے جو محبت تھی جو پیار تھا وہ اس پوری امت میں ہمیں کہیں پہ بھی وہ نہیں ملتا ہے یعنی حضرتِ علی کرم اللہ تعالی وجه الكریم وہ ایسی شخصیت ہیں ایسی شخصیت ہیں جن کو رسالتِ معاب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے مبارک فرامین سے اتنا مقام عطا فرمایا ہے اتنا مقام عطا فرمایا ہے کہ اس امت کے کسی فرد کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم में इतनी तारीफ तौसीफ और इतनी महबत के अलवाज जो है वो नहीं आप ज़रा गोर कीजिए कि जब घजव तबूग पर रसूल अकरम सल्लाहु अले वाली वसल्म ने हदरत अली कर्म अल्लाहु वजुल करीम को पीछे चोड़ा तो लोगों ने मुनाफिकीन ने इसलाम दुश्मनों ने ताने दिये के अली तुम्हें बच्चों और आर्टों में रसूल अल्लाहु अल्युल करीम को इन तानों से बड़ा शाक हुआ, बड़ी तकलीफ हुई, खोड़े को एड़ी लगाई और रसूल अल्युल अल्युल के पास जा गए और अर्ज किया अल्ला के रसूल मैंने अवल से लेकर आखर तक कोई ऐसी जगा मुझे आप इर्शाद फरमा दीजिए, कि मैंने आपके शाना बशाना वो दीन की खिदमत मैदान कारजार में की नहना की हो, तो आप मुझे यह आपर वो औरतों और बच्चों में क्यों छोड़ रहे हैं, तो अल्ला के रसूल सलला लिए वाली वाली विसल्म ने क्या खुबसूरत अली कर्म लाला ताला वजहुल करीम को जो है, वो खिराज पे महबत का खिराज पेश किया, आपने रिशाद फरमाया, या अली अंत मिन लिए बिमन्जलत हारून मिं मुसा वलाकिन ला नबी अबादी, ये जो ताने देने वाले हैं, इनको ना देखो, एई अली तुम तो मेरे लिए उस तरह हो, जिस तरह मुसा के लिए हारून थे, लेकिन उस वकत नबुवत का दरौजा खुला था, आज लाकिन ला नबी नहीं आया, इसी तरह जो है, वो जब मौाखाथ होती है, तो आप स्वाबा को एक दूसरे का भाई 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 बना दिया, तो अली करम ल्लाई ताला वजहुलकरीम को छोड़ दिया, तो अद्रत अली करम ल्लाहुलकरीम ने अर्ज़ की, कि या रसूल ला मुझे आप जो entai afsided dunia que tu dunia में بھی میرا بھائی ہے tu آخرت में بھی میرا بھائی ہے یعنی یہ رشتے جو ہیں یہ جو معاخات کے ہیں یہاں پر یہ ختم ہو جائیں گے تیرا میرا رشتہ ایسا ہے جو دنیا میں بھی قائم رہے گا اور آخرت میں بھی قائم رہے گا اس وجہ سے بے شمار فضائل اور بے شمار عقیدتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرتِ علی کرنم اللہ تعالی وجل میرے इर्शाद फरमाई हैं मैं ये समझता हूँ कि उम्मत ने जो है वो अली को पहचाना नहीं है अगर पहचान लेते तो यकीन जाने के आज के ये इखतिलाफ और आपकी जात को जिस तरह जो है वो सबसे बड़ा दम भरने वाला है और हदीस रसूल मकबूल सललल लाई वालिव सलम्हीं भी सबसे बड़ी चीज़ जिसको आया करती है वो महबत अली है और वो फ़जिलत अली है सुभान लाई अल्माई सहब हसाद अली करम अले वजुल करीम की जब हम बात करें मौलूद काबा, विलादत काबा में हो रही है, शहादत मस्जद में हो रही है ये दो अजीम रुत्बे उन पर बिस्मिल्ला आहरे मारे रही है, बहुत शुक्रिया रिबला नाईमी साहब ने बहुत तफसील से गुफ्तगू कर दिये एक बात जहें में रखिएगा कि जब हम किसी की तारीफ करते हैं कुछ तीज़ें मुश्तरका होती है, बसलना आप भी रहम दिन है, मैं भी रहम दिन हूँ नाईम साहब कुछ जादर रहम दिन हूँ लेकिन कुछ सिफात ऐसी जिसमें मौला काईनात का कोई शरीक नहीं और वो है, अना वालियू मिन नूर इन वाहिद, रसूल गहदीज से मैं और अली एक दूर के दो तुक्डे हैं, इसमें कोई और शरीक नहीं हो सकता अना मदीने तुल्मे वालियून बाबुहा, मैं शेहर इल्म हूँ, अल्यूस का दर्वाद है जितनी भी निस्बते दी हैं, नभी करीम ने मौला काईनात को अपनी जाद से दी है ये एक फजीलत की बाद, हमारे लिए मरकज और महवर है रसूल अकरम की जाते गिरावी, वो हमारा मरकज है, जब उन से निस्पत दी जाएगी पिर जो चीज़े मम्य्यों मम्तास करती है, मौला काईनात, को, अगर तेज // कॵई में उनका शर्यक, लाशरीक है उस फजीलत में कवी देहिंगे कावे में ममौली चीज़ नहीं है काभे में ऐहां पयरी जो मुला कायनात को लबी से पहले अबादत का इंतजाम न था अदब रसूल का खालीक का एहतराम न था नमाज होती भी काएं तो किस तरह होती खुदा का घर तो बना था मगर अमाम न था तो मुला कायनात वो वहाँ उसके बाद जितनी मनजिलें अगर आप तेजी से गुजरेंगे बदर, ओहद, खंदक, खेबर इन सब का फाते मौला काइनात नजर आती है और आखरी हच की बाद जहाँ भी आप गुफ्सू कर रहे थे जिसका मौला उसका अली मौला है यह यहीं एक जुबला नहीं कह दिया गया इसके लिए पूरा इतमाम किया गया तारीख ने लिखा और गदीर में एक पुरा मिंबर सजा और पालानों का मिंबर बना और वहां बनद करके कहा कि मन कुंतु मौला फाहद आली नोना जिसका मैं मौला हूँ उसका लेकि इसमें एक छोटी सी बात है यह कह देना कि जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है एक सिंटेंस है लेकि इसके पसमंदर में पुरा एक खुटबा है जिसे खुटबा है गदीर कहते हैं पहले हच किया समझे आप जमदम से बज़ू करने के बाद तवाफे काबा करने के बाद सब को बिलकुल कहते हैं हच करने के बाद लोग ऐसा पाक होदार जैसे मा की पेट से दुनिया में पेश्रीफ लाएं तो यह सारा मजमा एक पाक लोगों का मजमा है उसमें कहरें क्या जो मेरी जमेदारी से मैंने पूरी कर दी जो कुछ मुझे पहुचाना था तुम तक पहुचा था सबने काबला या रसुलिल्ला फिर उसके बाद पालानों का मिम्बर बनाया और अली को बलन करके का अगला मनसब इमामत का शुरू हो रहा है तो यूचा मैं ये कि हैंडिंग टेकिंग और हो रही है कि आज के बाद से जो हमारी इंटिप्टेशन है जो दीन की वो तुमारे हवाले करके जा रहे है अच्छा ये इतना वक्त आपके बास नहीं वरना मैं गुजारिश करता था अफसील से जो सबसे बड़ी फजीलत है वो पूरी काइनात में मौला काइनात की ये सदा जो गुजली उसका कोई शरीक नहीं वो क्या है सलूनी सलूनी पूछ लो जो कुछ पूछना है कब लिसके के मैं तुम्हारे दर्मियान ना हूँ या खो जाओं ये दावा 14 सदियां गुजर गई है आज तक कोई बड़े से बड़ा आलिम नहीं कर सकता पूछ लो जो कुछ पूछना है मैं जमीन के रास्तों से बेतर आसमान के रास्ते जानता हूँ ये जम्ला है कि मैं जमीन के रास्तों से बेतर फ्रांस का एक बड़ा मौर्लिक है उसने का काश मैं मौला काइनात के जमाने में होता कि वो इतना बड़ा दावा एक शख्स कर रहा है और उससे पूछा जा रहा है मकाम कज़ा जिसे फैसले की मनजिले कहते है आज का नौजवान कहता है कि जनाब ये अलमाय कराम हमें दीन पुरानी तालीम दे रहे होते है मौला काइनात के फैसलों में वक्त नहीं है मैस्मेटीशन अगर कोई है तो मौला काइनात बहुत से फैसले इसमें physics, chemistry, biology, हर चीज़ है दो फैसले मैं ऐसा बयान करूँ जो आज का कोई भी master's करने वाला बच्चा मुझसे बराहराद बात करे 17 उट लेकर कुछ लोग मौला कायनात के पास आए और कहा कि इसको ऐसा तकसीम करें कि इसको जिबा ना करें एक को एक बटा नौ मिले एक को एक बटा छे मिले एक को एक बटा दो मिले 17 उट तकसीम नहीं जो math जानती है लेकि मैंस का एक उसूल है मैं खुद mechanical engineer हूँ आप लोग इसको बेदे जानते हैं suppose किया जाता है supposition होती है उसके बटा सब्सक्राइशन को वापस ले लिया जाता है जब आजसर निकला आता है 17 उट को तकसीम नहीं ये मैट का इल्म है mathematics है मैं दुन्यावी इल्म की बात कर रहा हूँ उस जमाने की बात कर रहा हूँ जब कहाना कि 17 उट को तकसीम करने एक मभूत है पुरा मजमा के मौलाय काइनात क्या करेंगे कमर से का मेरा उट लाओ उसको उसमें शामिल किया 18 हो गए का तुम्हें कितना चाहिए उसने का जिए मुझे एक बटा दो चाहिए दो से आप तकसीम करें 9 उसको दे दिये तुम्हें कितना चाहिए एक बटा 6 6,3,8,9,3,15 उसको दे दिये तुम्हें कितना चाहिए एक बटा 2 18 का एक बटा 2 9 का 9,6,15,2,17 तकसीम हो गए कमर से का मेरा उट मुझे वापस कर दो यह वो फैसला है कैसे फैसला कि अब यह मुझे नहीमी साब की हमसरी बहुत अच्छी लग रही है कि नोने वो बाते च्छीड़ी हैं जो एक लोग कुछ लोगों ने लोहे का बहुत बना दर्वादा बनाने का होकम दे दिये एक लोहार को दर्वादा तयार हो गया जब तयार हो गया तो उसने का कि पैसे दें उसने का यह पैसे आप इसको तोलने हम आपको पैसे दे देंगे तो पैसे तो हुआ नहीं है कि इसका वज़न कर ले हम पैसे दें अब इतने बड़े लोहे का उस जमाने में कोई डिजिटल सिस्टम तो अब कैसे वज़न करें नियत खराब थी कि पैसे देने नहीं चाहते से ये फैसला पहुंचा मौला काइनात के पास मौला काइनात ने क्या किया का इसको ले जाओ दरीजा के किनारे इसको कश्टी बिडालो कश्टी बिडाला तो अब कश्टी पानी में एक खास हट तक लिए चली वहाँ पे निशान लगवा दे देखिए मैं वो सारी बाते कर रहा हूं जो आज के दौर की बात कर रहे हैं जब आप हमें दीन की बाते करते हैं उसमें फिजिक्स के मिस्ट्री बेलो जी खाएं वो निशान लगा लिया फिर उस लोहे के दर्वाजे को उतार लिया फिर लकनी के या लोहे के छोड़े चोड़े पीसिस को उसे कश्टी को भरा जब उसी निशान तक वो कश्टी वापस आई तो वो सारे लोहे के टुकड़े उतार लिए का इसको तोलो इसका वज़न करो और उसके पैसे सुखानलाव यह वो बाते हैं अगर आप एक मंदिल यह तो फैसनों का मकाम है नहीं इल्म के मकाम पर आएंगे मौलाए कायनाओ गुजर रहे हैं एक जगा से यहां जो पानी निकलता है जमीन से उसमें शकले टूटती बनती आप लोगे इनको समझते हैं के शकले टूटती बनती है पानी में और हम जब पीते हैं तो इसका जाहिका बड़ा बदमजा है तो मौला कायनला नहीं नहीं का कि इसके दो जवाब है एक जवाब तुम्हारे लिए और एक जवाब आने वाले जमाने के लिए ये रखी ख्याल रखेगा कि अरब की सरजमीन है तुम्हारे ली जवाब ये हैं कि तुम्हारी पानी ना पीना तुम्हारी सहत के लिए मुदिर है और आने वाने लिए जवाब यहाँ अदिनी टाकत की सको कशीद करके पूरे काईनात का दूनिया का निदाम चलेगा पिट्रॉल बहरा था वहां पिए और मौला ये तु नहीं कैसा है पिट्रॉल है लेकिन मौला ने जवाब आने वाले जमाने के लिए तारीख भरी पड़ी देखिए अब आप फदीलतों की जब बात करेंगे ये तो है ना इन्फराजिस में कोई शरीक नहीं है शजाद एक ऐ मौला की चारवे के साथ कह रहा हूं मुझे और रिख तारीख में एक ढून के दिखाये जो अली की तलवर का जख्मी हो हर चीज का कमाल होता है तलवार का कमाल है काटना मौला कायना ने जिसको भी कसल किया दो हिस्सों में मरभ हो अंतर हो जो भी हो दो हिस्सों में या उपर से नीचे दो हिस्सों में तकसीम किया है या दर्मियान से दो हिस्सों में तकसीम किया है और जब दोनों का वजन किया गया तो बराबर है तो मौला ने जुमला कहा था कि हुनर तलवार में नहीं होता हुनर हाथ में होता है मौला काइनात के हाथ में कोई चीज आए वो नकस रह जाए ये मुम्किन नहीं हो सकता अच्छा आप इल्म के मैदान में अब जब बात करेंगे, जब आप सकावत के मैदान में बात करेंगे, तारीख का आदमी मैं तारीख के वाकिया तेजी से बियान कर रहा हूँ, एक जंग से वापस है तो मौले गनीमत उटों पे लदावा था, साहिल ने सवाल किया, कि मौला मुझे खेराद दे, मौला ने का कंबर, कंबर के हाथ में वो उट की लगाम है, का कंबर खेराद दो, का मौला खेराद जो है, वो संदूख में है, तो मौला ने का संदूख दे दो, का मौला संदूख उट पर है, का उट समेट दे दो, का उट कतार में है, का सारी कतार दे तो जब यहां तक पहुँचे ना तो कंबर ने लगाम छोड़ दिया फॉरन तो किसी ने बुज़े कंबर तुमने छोड़ क्यों दिया तो देखता नहीं कि मेरे मौला का दर्याय सखावत जोश में ऐसा नहो कोई कहे कि लगाम कंबर के आथ में हैं और मौला के कंबर को भी खहरात में हैं देखे प्यास रूह की बच्चती है इस नगीने से अक्बाल के कलाम है जो बाद में बाकिया आते हैं अक्बाल और अखसे सफर के नाम से शाया हुआ अकीदत की मन्जिल पे क्या कहते हैं उप्ति साफ शाय इसका लुथ ले के हूं मुरीदे खान नाने खुफता है खाके नजब मौज़ दर्याप ले जाएगी साहिल पर मुझे दिल में है इस बेअमल के दागए इश्क के एहल बैट ढूनता फिरता है जिल्ले दामने हैदर मुझे जिल लगी कि कोई शुबा ले सकावत शुजा अचा ये कमाल कहीं नहीं मिलेगा अगर कोई सकी होगा तो शुजा नहीं होगा शुजा होगा तो आलिम होगा मौला कायनात की दात वो है कि जो भी सिफत है इन्सानी इतने पहलो और हर पहलो ही इंतहाई खुबसूरत मुफ्ति साथ आप से जाना चाहेंगे कि ये तो तारीख के कुछ वाकियात है जो हुलामा साथ ने हाँ पर बहान किये जब उनकी तलवार, उनकी शुजात, उनकी सखी होने का रुत्बा ये रहा है तो जिन घजवात में जिन मुहिमात में उन्हें ने खुद हिस्सा लिया हुदूर अकरम साथ उन घजवात का थोड़ा सा जो है जो हो जिकर कीजेगा देखें पहला घजवा जो सेदना अली कर्म लाह ताला वजह करीम ने हिस्सा लिया वो बदर है बिलकुल और बदर में आप देखते हैं कि ल्ला करीम और जवाला जो वालि वालिवारी ने जब मौला अली कर्म लाह ताला वजह करीम बेजा तो बदर के सतर जो काफिर जहन्म वासिल हुए हैं उन में से 35 हजडते लीकरैम तक्रीम के ऊटसे हुए यानि पूरे मुजाहिदीन की जंग की कारगुजारी एक तरफ और अकेले मौला अली कर्रम लाह टाला वजहुलकरीम की कारगुजारी जो है वो एक तरफ और ये भी जेन में रहना चाहिए कि ये पहला गजवा था जिसमें हदरत अली कर्रम लाओ ताला वजहुलकरीम ने वो शर्कत की है यानि आप ये समझें कि मुझे असल में आपको अर्ज करूँ कि देखें ये जो हक है ना हक ये एक बड़ी कुवत है जिसको अल्ला अता फर्मा देता है वो बड़ा आदमी होता है और उसका वो बेमिसाल शिक्सियत होती है लेकिन एक तो ये ना कि हम दौा मंगते हैं अल्ला मुझे हक का रास्ता दिखा रसूल अकरम صلى लो लिए वाली वाली स्लम ने जो है वो हदरत अली कर्रम लार्ला उच्क करीशता बाइ़os फल्क करीश है हम हम तो पीषे चलते हैं है और हक जो है वो अली के पीछे चलता है बस जहां देखो अली वहां समझो हक वहां पे आके अली जहां खड़ा है वहां समझो हक खड़ा है अली की जात जहां पर तश्रीफ फर्मा है हक जो है वो उदर जो है वो तश्रीफ फर्मा होता है तो आपने हमेशा हमेशा जो है वो यानी हक ने आपको फालो किया है और हक आपके साथ साथ रहा है जो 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 करते चले गए हक जो है उसकी ताईद खुद बखुद जो है वो करता चाली आपकी चला गया जितने मकामात आप देखते हैं हजरत अली कर्म लाहु ताला वजहुलकरीम जो है वो हमें हक पर नजर आते हैं वो बदर का मैदान हो वो उहुद का मैदान हो वो जमल का मैदान हो वो सफीन का मैदान हो जहां कहीं भी हमें नजर आते हैं علی جو ہے وہ حق پہ ہمیں نظر آتے ہیں اور علی کی شان جو ہے چونکہ یہی ہے کہ حق جو ہے وہ علی کے ساتھ کھڑا ہے آپ جب حق کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو آپ حق کے فالورز ہوتے ہیں اور جب حق جو ہے وہ آپ کی طرف ہوتا ہے تو پھر یہ ایک ایسا مقام ہے کہ جو اللہ سبحانہ وتعالی نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک زبان سے علی کرم اللہ تعالی وجہ القریم کو ہی عطا فرمایا ہے تو آپ نے بدر کے میدان پر جو جوہر دکھائے وہ بھی تاریخ نے ثبت کیے عہد کے مقام پر جو آپ نے جوہر دکھائے وہ بھی تاریخ میں ہیں اور آگے خیبر تو خیبر ہے خیبر کی پچانی مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ القریم اور پھر اس دن حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ القریم جو ہیں وہ آشوب چشم میں مبتلا تھے جب غزو خیبر کا اختتامی مرحلہ تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن قبل یہ ارشاد فرما دی جب وہ جوہے وہ فتح نہیں ہو رہا تھا تو آپ نے ایک دن قبل جوہے وہ یہ فرما دیا کہ کل میں جھنڈا اس کے ہاتھ میں دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اور اس کا رسول اس سے محبت کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ اللہ اور اس کا رسول بھی اس سے محبت کرتا ہے تو جب دوسرا دن آیا تو حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کو بلایا گیا اور صحابہ کرام کہتے ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی انہوں کہتے ہیں حضرت ابی سعود خضری رضی اللہ تعالی جلیل القدر صحابہ کہتے ہیں اے کاش ہماری تمام زندگی کی نیکیاں ایک طرف ہو جائیں اور خیبر میں جو رسول اللہ نے مقام جو ہے وہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو عطا فرمایا ہے وہ مقام اللہ جو ہے وہ ہمیں عطا فرما دیتا یعنی یہ صرف participation نہیں ہے یہ مقام ہے دیکھیں آپ ایک مجاہد کی حیثیت سے جو ہے وہ کسی جنگ میں شریک ہوتے ہیں نہیں آپ جو ہے وہ آپ یعنی اس جنگ کو جو ہے وہ آپ کے ساتھ منعون کر دیا جاتا ہے وہ آپ کے ساتھ لگا دیا جاتا ہے علی جو ہے قرم اللہ تعالی وجل کریم نے ہر موقع پر اب دیکھیں کہ جب یہ غزوہ خندق ہوتی ہے اس غزوہ خندق میں کوئی بھی جو ہے وہ اس یعنی جو تھا بڑا آدمی تھا مرحب عبدعود جو تھا اس کے مقابلے میں کوئی بھی جانے کے لیے تیار نہیں تھا کہ وہ جو ٹرنچ کو دی گئی اس میں تمام تر صلاحیتیں اور قوتیں جو ہیں وہ جواب دی گئی تھی اور حضرت علی کرم اللہ تعالی وجل کریم کو جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب بار بار ارشاد فرما تو مولا علی نکلے مولا علی نکلے اور جب مولا علی کرم اللہ تعالی وجل کریم نکلے تو پھر رسالت معاب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب عبدعود کے مقابلے میں علی کو کھڑا دیکھا تو آپ نے فرمایا کہ آج دیکھو کہ مکمل ایمان مکمل کفر کے سامنے جو ہے وہ کھڑا ہے تو حضرت علی کرم اللہ تعالی وجل کریم کو کل ایمان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے تو یہ پارٹسپیشن سے اوپر کی باتیں ہیں یعنی یہ جنگوں سے اوپر کی باتیں ہیں یعنی ایک جو ہے وہ کسی کو قتل کرنا یہ بڑا مقام ہے لیکن ایمان کی کل ایمان کی نمہندگی کرنا کل اسلام کی نمہندگی کرنا یہ علی کے ہی حصے میں اللہ سبحانہ وآلہ نے رکھی کہ جہاں جہاں حضرت علی کرم اللہ تعالی لیکن میں آپ کو ارز کروں حضرت علی کرم اللہ تعالی وجل کریم نے یہ ارشاد فرمایا کہ ہم نے خلوص کے ساتھ رسول اللہ ﷺ کا ساتھ دیا اور اس خلوص کی وجہ سے اللہ نے ہمیں ہماری کمزوری کی وجہ سے وہ طاقت اور وہ توانائی عطا فرمائی کہ ہم نے بڑے بڑے دشمنوں کو زیر کیا اگر ہمارے دل میں خلوص نہ ہوتا تو آج شجر اسلام کی کوئی ٹینی وہ سرزبز و شاداب نہ ہوتی تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو برطن تھا وہ بھی اتنا وسی تھا کہ یہ سب کچھ آ سکتا تھا سما گیا اس میں اس میں سما سکتا تھا مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی ذات کو اللہ نے ایسا وسی ظرف دیا تھا علم کی بات کی گئی وہ دیا تھا حلم کی بات کی عدل کی بات کی کیا چیز تھے حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اگر کوئی صحیح نیابت کا حق ادا کیا تو حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نے ادا فرمائے سبحان اللہ سبحان اللہ علامہ صاحب اب کیونکہ وقت بڑا مختصر ہے تو میں بس آخر میں چاہتا ہوں پانچ سات منٹیں جو وسیعت کی گئی ہے حضرت علی کی طرف سے اپنے صاحبزادوں کو بلکل وہ وسیعت ایک تو میں بتاؤں گا پورا ایکسپلین کیجئے گا اس کی کتنی سگنفیکنس ہے بالخصص آج کے دور میں دیکھیں میں نیمی صاحب جی جی پلیز وسیعت کی طرف آوں گا نیمی صاحب نے جو باتیں کی ہیں وہ ہر پڑا لکھا اب بھی وہ بات کرے گا کیونکہ تاریخ کا کوئی مسلک نہیں ہوتا تاریخ کسی مکتب یا کسی مکتب سے فکر نہیں ہوتی میں کسی بڑے موریخ کا ایک جملہ آپ کی حضرت نظر کر رہا ہوں کہ بنو میہ کی تلوار سے چھیلے ہوئے قلم اور بنو عباس کی روشنائی میں ڈبو کر لکھی گئی تاریخ سے جو فضائل بج گئے ہیں وہ ہم بیان کر رہے ہیں اللہ اس پر یہ آل ہے کہ جب ہم ان کے فضائل بیان کرتے ہیں تو آپ بھی جھوم رہے ہوتے ہیں کبھی ختم حضرت بحلول دانہ فرات کی گنارے بیٹھے ہوئے اپنے کشکول سے پانی نکال نکال کر پھینک رہے ہیں کسی نے کہا یہ بحلول کیا کر رہا ہے بس یہ شام تک فرات کو میں خالی کر دوں گا اب کشکول کے اگر آپ شکل دیکھیں تو آدھی کھوپڑی جیسی شکل ہوتی ہے وہ پانی نکال نکال کے پھینک رہے ہیں کسی نے کہا کیا کر رہا ہے کہتا میں شام تک فرات خالی کر دوں گا تو اس نے کہا تمہارا دماغ خراب ہے کشکول میں فرات سما سکتا ہے کہ جب تیری کھوپڑی میں علی سما سکتا ہے تو اس کشکول نفرات کیوں نہیں سما سکتا ہے دیکھئے کوئی مقام آپ لیں گے اب جو وسیعت کی آپ بات کریں بلکل محدود کرنا جاتے ہیں مام حسن علیہ السلام کو وسیعت کیے ایک خط لکھا ہے مالک اشتر کو وزدم جتنی آپ کو ملے گی دیکھئے جس پر احسان کرو اس کے شر سے بچو یہ مولا کے قول ہے بلکل بلکل ہر قول اپنے اندر اب اس کی تشریح کریں گے تو آپ وہ گھنٹا لگے گا کہ جس پر احسان کرو اس کے شر سے بچو ابھی عجیب جملہ ہے ایک اور قول سنیے گا کہ جب قبلہ نے کہا کہ علی حق ہے علی حق پر نہیں علی حق ہے جیدر جیدر حق پھرے علی پھرے ادھر حق پھرے مولا کے قیران حجور بلعاقہ میں ایک جملہ ہے کہ ہم سب کی تلاش ہے کہ حق کو کیسے تلاش کیا جائے مولا کے جملہ ہے کہ جب حق اور باطل میں تفریخ مشکل ہو جائے پتہ نہ لگے کہ حق کدھر ہے باطل کدھر ہے تو باطل کے تیروں پر نظر رکھو یہ جہاں لگیں گے وہ حق ہے اب فی زمانہ دیکھئے کہ باطل کی تیر جہاں جہاں لگیں گے وہ حق ہے آخری جو ایک وسیعت ہے جس کے آپ بات کریں امام حسن علیہ السلام کو وسیعت دیکھیں اس میں وسیعت میں یہ کہا کہ دیکھو گناہ سے بچنا اور یہ کرنا اور لوگوں کو حق ادا کرنا تو آپ کا کیا خیال ہے کہ جو امام حسن علیہ السلام اور امام حسن کو جمعانہ جنت کے سردار ہیں ان کو یہ وسیعت کی جائے گی امام مولا کائنات کی ایک دعا ہے دعا ہے کمیل اس میں ذکر ہے کچھ گناہوں کہا کہ مجھے ان گناہوں سے بچائے وہ وسیعت ان کے لئے نہیں کر رہے وہ وسیعت آنے والے زمانوں کے لئے کر رہے ہیں مخاطب وہ ہیں آنے والے زمانوں کے لئے باتیں کر رہے ہیں اور پورا حکومت کا پورا نظام مالک اشتر کو ایک خط لکھا ہے جب انہیں مصر کا حاکم بنایا ہے جو آج بھی ہمارے ایوانوں میں سنا جاتا ہے اس میں پورا نظام حکومت مولا نے خط میں تحریر کر دیا ہے وہی بات ہے کہ جب آپ کے باز بخص نہیں ہے کہ جب آپ مولا کائنات کی شخصیت گفتگو شروع کریں گے جس طرف جائیں گے وہ آپ کو ایک بیلکل ایسے لا متنہی نظر آئے گا سمیڑ کر میں ایک جملہ کہہ رہا جاتا ہوں کہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ جو رحمت اللی العالمین بن کے آیا ہے اس نے تعرف کرائے ہمیں نہیں ہم نے نہیں کہا علی مولا ہے نعیمی صاحب نے نہیں کہا علی مولا ہے بلکہ اس رسول نے کہا جس نے کہا اللہ ایک ہے ہم نے مان لیا اس نے کہا قیامت آئے گی ہم نے مان لیا اس نے کہا جنت ہے ہم نے مان لیا کبھی نہیں پوچھا اسی نے کہا ہے منکنت مولا فہاز علی مولا جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے اب مجھے ایک جملہ آخر میں کہنا ہے نعیمی صاحب سے دعات بھی لوں گا کہ جسے رسول صرف بتاتا رہا دکھایا نہیں اسے تو آپ مانتے گئے اللہ ایک ہے بتایا دکھایا نہیں آپ نے مان لیا جنت ہے بتایا دکھایا نہیں آپ نے مان لیا فرشتے ہیں بتایا ہے دکھایا ہے نہیں آپ نے مان لیا مجھے صرف اتنی سوال کرنا لوگوں سے کہ جسے رسول صرف بتاتا رہا اسے تو مانتے رہے اور جسے بتاتا بھی رہا اور بلند کر کے دکھاتا بھی رہا کبھی مدینہ کی ممبر پہ کبھی غدیر کی ممبر پہ اس کے فضائل کو ماننے میں ہمیں ذرا بھی تعمل نہیں کرنا بے شک آخر جملے آپ سے بھی ایک جملہ چونکہ ان کی طرف سے آیا کہ جس پر احسان کرو اس کے شرس سے بچوں مولا علی کا یہ فرمان یہ کیوں کہا گیا میں چاہتا ہوں اس پر آخر گفتگو کر لیتے ہیں دیکھیں میں آپ سے ارز کروں کہ جب جو ہے وہ کسی پر احسان کیا جاتا ہے اور احسان کرنے والا جو ہے وہ کم ظرف جب ہوتا ہے تو پھر ایسے معاملات جو ہے وہ پیسے بات وہ ہوتے ہیں کیا خوبصورتی جو ہے حضرت علی کررم اللہ تعالی وجل کریم نے ہمیں جو ہے وہ اس طرح ہوشیار کیا کہ اب آپ نے اس پر احسان کیا ہے یہ دوسرا وار آپ پر یہ کرے گا کہ آپ کو جو ہے وہ تکلیف پہنچائے گا میں اقریبہ ایک گزائی اس نے کہا ایک سائیکلوجیکل مسئلہ سمجھ لیجئے نفسیات کا مسئلہ سمجھ لیجئے مولا کائنات نے یہ تو پتا ہے کہ سب تو کم ظرف نہیں ہوں گے نا سائیکلوجیکل مسئلہ سمجھ لیجئے کہ آپ نے مجھ پہ احسان کیا تو اب میں کوشش کروں گا کہ یا تو آپ کا احسان کا بدلہ اتاروں یا میں راستہ بدلوں آپ آئے ہیں راستہ کارڈیاں ہوں گا ایسا نہ ہو کہ میں آپ کی نظروں میں تو پھر میں وہ حد کرنے استعمال کروں گا میری نیت بری نہیں ہے میں اپنے آپ کو بچانے کے لیے وہ کام کروں گا کبھی آپ سے راستہ بدل لوں گا کبھی آپ کا سامنا نہیں کروں گا کبھی آپ کی خلاف ڈال دو اسلام کی تعلیم جب احسان کرو اس سے تبقرہ رکھو کہ تمہیں وہ واپس لے یہ تو اللہ جانتا ہے نا کہ اللہ جس پر احسان کر رہا ہے یا جو اللہ پر احسان کر رہا ہے اس کے علاوہ اس عادل مطلخ کے علاوہ کوئی ہستی ایسی نہیں جو احسان کا وہ بدلہ دے سکے جو احسان کا بدلہ جس کا تقالہ کر سبحان اللہ سبحان اللہ علامہ صاحب بہت شکریہ علامہ شکریہ اختر صاحب ساتھ موجود مفتی قوزدار احمد نائمی صاحب ساتھ موجود ہیں اور جس طرح دونوں مہمانوں نے کہا اور واقعی بڑا درست کہ وہ بس گفتگو کر رہے ہیں اور جس طرح ہم جھوم رہے ہیں شور کہ اتنے خوبصورت انداز سے وہ واقعات بیان کرنا ان کے فضائل بیان کرنا کہ واقعی یہ پروگرام کیا یہ ٹرانسمیشنز بھی ختم ہو جائیں فضائل ختم نہ ہو لیکن چونکہ دامنے وقت میں گنجائش کام ہے تو ہم کو اکلی جلیں گے رضا قاظمی صاحب کی طرف کہ پروگرام کا ایک خطام بھی منقبت سے کریں گے رضا صاحب جو سربلندی کی آرزو ہے علی کی چوکٹ پہ آکے دیکھو بڑھاؤ دست طلب یہاں پر یہاں پہ سر کو جھکا کے دیکھو دلوں کی دھڑے کل علی علی ہے نبی کی آباز گونجتی ہے دلوں کی دھڑے کل علی علی ہے نبی کی آباز گونجتی ہے تمہارے دل کو جلا ملے گی علی کو دل میں بسا کے دیکھو خدا سے مانگو ضرور مانگو مگر حوالہ حوپل جیتن کا خدا سے مانگو ضرور مانگو مگر حوالہ حوپل جیتن کا قبول ہوگی دعا تمہاری انہیں وسیلہ بنا کے دیکھو نزل ہوتا ہے رحمتوں کا یہی گھرانا ہے برکتوں کا علی کی میں فل خدا کی میں فل خدا کی میں فل میں آکے دیکھو اگر تمہارے بطل پہ ہوں لا کرے کوئی شب کی تیرگی میں اگر تمہارے بطل پہ ہوں لا کرے کوئی شب کی تیرگی میں شکست ہوگی ضرور اسے کو علی کا نعرہ لگا کے دیکھو اور دعائیں دے گی علی کی بیٹی تمہاری نسلوں کتا قیامت دعائیں دے گی علی کے بیٹی تمہاری نسلوں کتا قیامت بنا میں اصغر پیس کی نام کسی کو پانی پلا کے دیکھو جو سر بلندی کی آرزو ہے علی کی چوکٹ پہ آنکے دیکھو موسیقا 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 موسیقا